नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, SSC GD 2022 की परीक्षा के लिए प्रैक्टिस सेट की सीरीज जो मैंने शुरू की है उसमें आज से हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे सामान्य हिंदी को। सामान्य हिंदी के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हम डेली बेसिस पर प्रैक्टिस सेट के माध्यम से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और इसके साथ ही मैंने SSC GD की परीक्षा के लिए जो है जीके और जीएस की प्रैक्टिस सेट की जो सीरीज है उसको मैंने शुरू कर दिया है। उस प्रैक्टिस सेट की सीरीज में मैंने अभी तक दो इंपॉर्टेंट वीडियो को अपलोड कर दिया है, उसकी प्लेलिस्ट भी मैंने बना दी है। बाकी आज से हम सामान्य हिंदी के प्रैक्टिस सेट को लगाना स्टार्ट करेंगे। डेली आपको यह प्रैक्टिस सेट मिलता रहेगा, सामान्य हिंदी का भी और जीके जीएस का भी प्रैक्टिस सेट आपको मिलता रहेगा जब तक आपकी परीक्षा न हो जाए SSC GD 2022 वाली। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। संभवतः आपकी जो परीक्षा है जनवरी में होने वाली है, तो उसी को देखते हुए ये प्रैक्टिस सेट की सीरीज लगातार हम आप तक पहुँचा रहे हैं। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि सामान्य हिंदी का सिलेबस आपका क्या है जो SSC GD में है। तो वर्तनी की सामान्य अशुद्धियाँ आपसे पूछी जाएंगी, शब्दों का बहुवचन आपसे पूछा जाएगा, लिंग आपसे पूछा जाएगा, मुहावरे, कहावतें और लोकोक्तियाँ आपसे पूछी जाएंगी, विलोम शब्द आपसे पूछे जाएंगे, समानार्थी और पर्यायवाची शब्द आपसे पूछे जाएंगे, संधि विच्छेद आपसे पूछा जाएगा, संधि से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाना, इससे भी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और रचना और रचयिता भी आपसे पूछे जाएंगे सामान्य हिंदी के सेक्शन में। तो लगभग 20 नंबर का प्रश्न आपके एग्जाम में सामान्य हिंदी का पूछा जाएगा। तो इसी की कंप्लीट तैयारी हम प्रैक्टिस सेट के माध्यम से करने वाले हैं। वीडियो को आपको डेली बेसिस पर फॉलो करते रहना है। तो वीडियो आज का पहला हमारा है, कैसा आपको लगा अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में हमें जरूर दीजिएगा। <clears throat> प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, भूतनाथ के रचयिता कौन है? आपसे पूछा जा रहा है कि भूतनाथ जो इंपॉर्टेंट रचना है इसके रचयिता कौन है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका जवाब देने की आप कोशिश करिए। भूतनाथ के रचयिता कौन है? तो काफ़ी ज़्यादा यह महत्वपूर्ण प्रश्न है। राइट आंसर आपका क्या होने वाला है? जो भूतनाथ रचना है इसके रचयिता कौन हो जाएंगे? देवकी नंदन खत्री। आप याद रखिएगा, देवकी नंदन खत्री की यह रचना है भूतनाथ। इनके बारे में आप याद रखिएगा। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है, देवकी नंदन खत्री। सेवा सदन किसका उपन्यास है? सेवा सदन किसका उपन्यास है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है इसके बारे में। <clears throat> तो सेवा सदन किसका उपन्यास है? तो आप याद रखिएगा मुंशी प्रेमचंद्र का। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, मुंशी प्रेमचंद्र का यह उपन्यास है सेवा सदन। ऑप्शन में रचनाकारों के नाम दिए गए, जैसे अज्ञेय, प्रेमचंद्र, भगवती चरण वर्मा, मैथिली शरण गुप्त। इनके द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट रचनाएं की गई हैं, उनको आइए देख लेते हैं। तो एक तरफ रचना है और एक तरफ उनके रचयिता दिए गए हैं। तो सबसे पहले ये बात करते हैं मुंशी प्रेमचंद्र की कुछ इंपॉर्टेंट रचनाओं की। तो रंगभूमि, गबन, गोदान, सेवा सदन, कर्मभूमि, इन इंपॉर्टेंट रचनाओं को आप याद रखिएगा। ये किन की हैं? तो मुंशी प्रेमचंद्र की। इनमें एक और एक ऐड कर सकते हैं आप, निर्मला। निर्मला भी प्रेमचंद्र के द्वारा लिखी गई है। इसके बाद मैथिली चरण मैथिली शरण गुप्त की अगर हम बात करें तो इनकी एक इंपॉर्टेंट रचना है जो बार बार लगातार एग्जाम में पूछी गई है। वह रचना कौन सी है? भारत भारती। आप याद रखिएगा, दिमाग में इसको बैठा लीजिएगा। भारत भारती जो रचना है यह मैथिली शरण गुप्त की काफ़ी इंपॉर्टेंट रचना है और यह बहुत बार लगातार एग्जाम में पूछी गई रचना है, तो इसको आप याद रखिएगा। भारत भारती की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। इसके बाद अज्ञेय की बात करें तो अज्ञेय के द्वारा भी बहुत सारी रचनाएं लिखी गई हैं, जैसे शरणार्थी हो गया, परंपरा, नदी के द्वीप, त्रिशंकु, शेखर, एक जीवनी। ये कुछ इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं जो अज्ञेय की हैं, आप याद कर सकते हैं। इसके अलावा कोठरी की बात हो गई, परंपरा हो गई, अपने अपने अजनबी हो गए, इनको भी जो है लिखा गया है अज्ञेय के द्वारा। इसके बाद भगवती चरण वर्मा की अगर हम बात करें तो इनकी इंपॉर्टेंट रचना कौन सी है? तो एक हो गई चित्रलेखा और एक हो गई भूले बिसरे चित्र। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कवि का स्त्रीलिंग यहाँ पे पूछा गया है क्या होगा? कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कवि का स्त्रीलिंग आपको बताना है क्या होगा। तो कवि का जो स्त्रीलिंग है वो हो जाएगा कवयित्री, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे दिया गया है सी वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। कवि का जो स्त्रीलिंग है वो क्या हो जाएगा? कवयित्री। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हमेशा बहुवचन में प्रयोग होता है? इसमें से कौन सा ऐसा शब्द है जो हमेशा बहुवचन में प्रयोग होता है? तो इसमें से ऑप्शन डी वाला शब्द आप देख पा रहे हैं, प्राण। प्राण जो है हमेशा बहुवचन में ही प्रयोग होता है, तो आप इसे याद रखिएगा, हमेशा बहुवचन में प्रयोग होने वाला जो शब्द है वह प्राण है। इसके बारे में आप याद रखिएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, नपुंसक लिंग है या उभयलिंग है? तो अगर हम लिंग की दृष्टि से देखें तो जो, जो दही शब्द है यह आपका क्या हो जाएगा? पुल्लिंग हो जाएगा। ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। लिंग की दृष्टि से दही जो है यह पुल्लिंग है, तो ऑप्शन बी आप याद रखिएगा। संधि का प्रकार कितना होता है आपसे पूछा, पूछा गया है, संधि के कितने प्रकार होते हैं?
तो संधि के तीन प्रकार होते हैं। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। संधि के कितने प्रकार होते हैं? तो संधि के आपके तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से संधि के प्रकार होते हैं आइए देख लेते हैं। सबसे पहले संधि का मतलब समझ लेते हैं, उसके बाद प्रकार को हम देखेंगे। तो संधि, संधि का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मेल होता है। क्या होता है? संधि का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मेल होता है। इसके अगर हम परिभाषा की बात करें तो दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो विकार या परिवर्तन उत्पन्न होता है उसी को हम संधि कहते हैं। तो ये डेफिनेशन भी आप याद रख सकते हैं। वहीं प्रकार की अगर हम बात करें तो संधि के तीन प्रकार होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। इसमें से जो स्वर संधि होती है, स्वर संधि के आपके पांच प्रकार हो जाते हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। तो स्वर संधि के पांच प्रकार आपको याद रखने हैं। वहीं सिर्फ संधि अगर आपसे पूछ ले तो संधि के तीन प्रकार होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। इसमें से स्वर संधि के पांच प्रकार होते हैं जो आपके सामने लिखे गए हैं, इसको आप याद कर सकते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, पुस्तकालय में कौन सी संधि है? आपसे पूछा जा रहा है कि जो पुस्तकालय शब्द है इसमें कौन सी संधि है। फटाक से इसका जवाब देने की आप कोशिश करिए कि जो पुस्तकालय है इसमें कौन सी संधि आपको दिख रही है। तो आप याद देखिएगा पुस्तकालय में जो है आपकी संधि कौन सी हो जाएगी? दीर्घ संधि। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। पुस्तकालय का अगर हम संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? पुस्तक धन आलय। क्या हो जाएगा? पुस्तकालय का अगर हम संधि विच्छेद करेंगे तो क्या हो जाएगा? पुस्तक धन आलय। तथा यह किस संधि का एग्जाम्पल है? तो दीर्घ संधि का एग्जाम्पल है, आप याद रख सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको बताई है। इसके बाद अभिधन उदय का संधि करना आपको क्या होगा? अभिधन उदय का संधि क्या हो जाएगा? तो अभ्युदय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अभिधन उदय का संधि क्या हो जाएगा? तो अभ्युदय हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा। और यह किस संधि का एग्जाम्पल है? तो अभ्युदय जो है यह आपका यण संधि का एग्जाम्पल है। यण स्वर संधि जो है ना, इसी का एग्जाम्पल है अभ्युदय। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट ये है। और यण स्वर संधि को पहचानने के मैं आपको ट्रिक बता दे रहा हूँ जिसके माध्यम से आप आसानी से यण स्वर संधि को पहचान सकते हैं। ये ट्रिक आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो आप याद रखिएगा, य र व के पहले, य र व के पहले आधा शब्द आता है हमेशा। आप देखिएगा, य र व के पहले अगर आपको आधा शब्द दिख जाए तो वहाँ पे आपको लगाना होगा यण संधि। जैसे एग्जाम्पल मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे अन्वय हो गया, जैसे अन्वय हो गया, अन्वय हो गया, अन्वय हो गया। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो व से पहले आधा शब्द लगा हुआ है। इसके अलावा आपका अत्यावश्यक हो गया, अत्या आपका अत्यावश्यक हो गया। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं य के पहले आधा शब्द लगा हुआ है। इसके बाद मध्वालय हो गया, मध्वालय। तो मध्वालय यहाँ पे भी आप देख पा रहे हैं आपका मध्वा, यहाँ पे व है तो व से पहले आपका आधा ध लगा हुआ। तो अधिकतर बार देखा गया है कि य व र के पहले आधा शब्द लगा होता है जहाँ पर भी यड़ संधि होती है। तो इसको पहचानने की एक छोटी सी ट्रिक है जिसके माध्यम से आप आसानी से यर यड़ संधि को पहचान सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, सिर से पानी गुजर जाना, इस मुहावरे का उपयुक्त अर्थ आपको बताना है क्या होगा। सिर से पानी गुजर जाना, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? सहनशीलता की सीमा टूट जाना। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इस मुहावरे का सही मतलब हो जाएगा ऑप्शन बी, सहनशीलता की सीमा टूट जाना। आप इसे याद देखिएगा। कान का कच्चा होना, इस मुहावरे का मीनिंग आपसे पूछा गया है कि क्या होगा। कान का कच्चा होना, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। कान का कच्चा होना मुहावरे का सही मतलब क्या हो जाएगा? सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, कभी नाव गाड़ी पर तो कभी गाड़ी नाव पर, इस लोकोक्ति का सही आशय आपको बताना है क्या होगा। कभी नाव गाड़ी पर, कभी गाड़ी नाव पर, तो इसका राइट मतलब मीनिंग क्या हो जाएगा? तो इसका राइट मीनिंग हो जाएगा एक दूसरे की सहायता करना, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। लोकोक्ति को पढ़कर ही इसका मीनिंग आप आसानी से निकाल सकते हैं। कभी गा, नाव गाड़ी पर तो कभी गाड़ी नाव पर। तो इसका सिंपल सा मतलब आपके सामने दिख पा रहा दिख रहा है कि एक दूसरे की सहायता की यहाँ पे बात हो रही है। खुदा गंजे को नाखून न दे, इस लोकोक्ति का अभिप्राय क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है। खुदा गंदे को नाखून न दे, गंजे को यहाँ पे ना गंजे को, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अत्याचारी को शक्ति नहीं मिलनी चाहिए, अत्याचारी व्यक्ति को शक्ति नहीं मिलनी चाहिए, इसका सही अभिप्राय हो जाएगा, मतलब हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कौन सा विलोम शब्द का युग्म यहाँ पे गलत दिया गया है? विलोम शब्द से भी प्रश्न आपके SSC GD की परीक्षा में पूछे जाएंगे। जो लोग हिंदी करेंगे उन्हीं को सिर्फ यह वीडियो देखना है, बाकी इंग्लिश वाले अपना इंग्लिश का वीडियो देख लेंगे, इंग्लिश पढ़ लेंगे अच्छे से। तो इसमें से आइए देख लेते हैं कि कौन सा विलोम शब्द का युग्म गलत है। जागृत का सुसुप्त होता है, बिल्कुल सही है। निष्काम का सकाम होता है, बिल्कुल सही है। करुण का निष्ठुर होता है, बिल्कुल सही है। राग का रंग होता है, जो कि बिल्कुल ही गलत है। राग का रंग नहीं, राग का क्या हो जाएगा? राग का द्वेष हो जाएगा विलोम। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे सुमेलित नहीं था। श्री गणेश का विलोम शब्द क्या होगा? श्री गणेश का विलोम शब्द, तो श्री गणेश का विलोम शब्द क्या हो जाएगा भैया? इति श्री, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। श्री गणेश का विलोम शब्द क्या होता है? तो इति श्री होता है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आवर्तक का विलोम क्या होगा? आवर्तक का विलोम यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या होगा। तो आवर्तक का विलोम क्या हो जाएगा? अनावर्तक। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आवर्तक का विलोम शब्द हो जाएगा अनावर्तक। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। मीनाक्षी का पर्यायवाची यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे कि क्या होगा। मीनाक्षी का पर्यायवाची, तो मीनाक्षी का पर्यायवाची शब्द आपका हो जाएगा दुर्गा, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही जाएगा, दुर्गा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दुर्गा के और सारे पर्यायवाची शब्द हैं यहाँ पे आपके सामने लिखे गए हैं। सिंहवाहिनी, अजा, कालिका, चंडिका, भवानी, कल्याणी, कामाक्षी, धात्री, अभया, सांभवी, महागौरी, चामुंडा, ये पर्यायवाची हैं किसके? तो दुर्गा के। तो आप इसे याद कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा नाग का पर्यायवाची नहीं है? इसमें से नाग का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो तुरंग जो है आपका नाग का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही। बाकी तीनों जो है ये नाग के पर्यायवाची हैं, लेकिन तुरंग जो है नाग का पर्यायवाची नहीं है। कबूतर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? कबूतर का पर्यायवाची यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन सा है? तो कबूतर का कपात होता है, परावत होता है, रक्तलोचन होता है, यानी कि उपर्युक्त सभी आपका पर्यायवाची हो जाएगा किसका? तो कबूतर का। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही दिया गया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सभी चीज़ें आपके सामने लिखी गई हैं। कबूतर का पर्यायवाची कपूत, परावत, रक्तलोचन, हरित और परेवा। अही का क्या हो जाएगा? उरग, सरीसृप, पवना, सर्प, नाग, भुजंग, पन्नक। तो ये पर्यायवाची शब्द भी आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? इसमें से कौन सा शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? तो इसमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपका क्या हो जाएगा? अत्यधिक। अत्यधिक जो है या शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आप इसे याद रखिएगा। यहाँ पे अधीन का शुद्ध क्या हो जाएगा? अधीन, अधीन का अधीन होता है, और व्यवहारिक का व्यावहारिक होता है, तो इसको भी आप याद रख सकते हैं। इसमें शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है अगले प्रश्न में भी कि वर्तनी के हिसाब से शुद्ध शब्द कौन सा है। तो वर्तनी के हिसाब से शुद्ध शब्द इसमें से कौन सा आपका है? तो ऑप्शन ए वाला आजीविका। आप याद देखिएगा आजीविका जो है वर्तनी के हिसाब से शुद्ध है, बाकी ये तीनों जो है वर्तनी के हिसाब से गलत दिए गए हैं। आइए इनको देख लेते हैं। तो पूजनी का शुद्ध क्या हो जाएगा? पूजनी का शुद्ध इस प्रकार से लेकर पूजनी नहीं होता है, पूजनीय होता है। क्या होता है? यह आपका पूजनीय होता है। तदुपरांत का शुद्ध क्या हो जाएगा? तदुपरांत नहीं होता है, क्या होता है? तो तदुपरांत होता है। क्या हो जाएगा? तदु, तदुपरांत जो है इसका शुद्ध होता है तदुपरांत। यहाँ पे द पे उ, उ रहेगा। हम्म। इसके बाद कवि इत्री का शुद्ध क्या होता है? तो कवि इत्री का शुद्ध आपका क्या हो जाएगा? कव इत्री होता है। कवि इत्री नहीं होता, यह आपका कव इत्री होता है। इस प्रकार से यह शुद्ध होता है। तो इसको आप याद रखिएगा, शुद्ध चीजें भी मैंने आपको बता दी हैं।
अगला प्रश्न आपके सामने है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें से कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? इसमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द की पहचान करनी है कि कौन सा है। तो वर्तनी के हिसाब से इसमें शुद्ध शब्द कौन सा है? तो आपका वीरहिणी, ऑप्शन जो आपका बी वाला दिख रहा है यहाँ पे वीरहिणी, यह जो है वर्तनी के हिसाब से शुद्ध शब्द है, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इसमें से कौन सा हो जाएगा? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको पहचान करने की जो धोबिन लिखा गया है, धोबिन सही है या धोबनी सही है या धोबिनी सही है या धोबिन सही है, इसमें से कौन सा शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? तो इसमें से आपका शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा हो जाएगा? धोबिन। ऑप्शन जो आप ए वाला देख पा रहे हैं धोबिन, यह जो है आपका शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, तो इस प्रकार से धोबिन आपका शुद्ध लिखाता है, तो आप याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? एक तरफ क्रिया दिया गया और एक तरफ भाववाचक संज्ञा दी गई है, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा गलत दिया गया है। क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाने वाले प्रश्न भी आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो उतरना का भाववाचक क्या हो जाएगा? उतार हो जाएगा, बिल्कुल सही है। करना का भाववाचक क्या हो जाएगा? कर्ता हो जाएगा, जो कि बिल्कुल ही गलत है। करना का क्या हो जाएगा? तो करना का करनी होता है। भाववाचक अगर इसको परिवर्तित करेंगे तो ये आपका हो जाएगा करनी हो जाएगा। चमकना का क्या हो जाएगा? तो चमकना का आपका हो जाएगा, चमकना का चमक हो जाएगा, बिल्कुल सही दिया गया है। छींकना का क्या हो जाएगा? तो छींकना का आपका छींक हो जाएगा। तो ये इसमें से ऑप्शन बी वाला यहाँ पे गलत दिया गया था। जो क्रिया करना होती है, करना, करना को अगर हम भाववाचक संज्ञा में बदलेंगे तो करना का हो जाएगा करनी, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। जगमगाना को भाववाचक संज्ञा में परिवर्तित करना है कि जगमगाना को किस प्रकार से आप भाववाचक संज्ञा में परिवर्तित कर सकते हैं। तो जगमगाना को भाववाचक संज्ञा में क्या बोला जाएगा? जगमगाहट। ऑप्शन जो आपका यहाँ पे सी वाला दिख पा रहा है, जगमगाहट, यह आपका भाववाचक संज्ञा हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हमने कवर किया है। प्रैक्टिस सेट वन जो सामान्य हिंदी का है SSC GD 2022 की परीक्षा के लिए। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव हमें दीजिएगा, अपनी प्रतिक्रिया हमें दीजिएगा और बेहतर कंटेंट हम आपको उपलब्ध कराने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.